नमस्कार! पूनम की आवाज चैनल में आपका स्वागत है. आज हम आपको सुनाएंगे बुद्धी का बटवारा की एक नई कहानी. सत्तु और भानु नाम के दो भाई चंदनपूर गाव में रहते थे. चंदनपूर एक बहुत ही छोटा सा गाव था. गाव की आबादी ज्यादा नहीं थी. दोनों भाई एक ही छट के नीचे रहते थे. दोनों का ब्याह हो चुका था. अभी कुछ दिन पहले ही उनके पिता क की मृत्यू हुई थी. जब तक पिता जिन्दा थे, तब तक तो सारा परिवार मिलजुल कर रहता था. परन्तु जैसे ही पिता की मृत्यू हुई, बड़े भाई सत्तु और उसकी पत्नी के रंग बदलने लगे. बड़ा भाई कुछ तेज तर्रार किस्म का आदमी था, वो बात-बात पर अपने बड़े होने का फाइदा उठाने लगा. चोटा भाई भानु बहुत ही सीधा साधा सा लड़का था, और उसकी पत्नी भी बहुत ही सरल स्वाभाव की थी. इधर बड़े भाई की टोकाटा की चलने लगी, और दूसरी तरफ दोनों भाईयों की पत्न बावजूद भी घर में अशान्ती बनी ही रहती। आखिरकार दोनों भायों ने यह फैसला किया कि उन्हें अलग-अलग हो जाना चाहिए। इसी में सब की भलाई है। साथ में ये भी तै कर लिया गया कि जमीन, मकान और सामान सब का बराबर बराबर बंटवारा कर लिया जाए। बड़े भाई सत्तु ने कहा, छोटे, मुझे लगता है कि बंटवारा सही से हो, इसके लिए हमें गाव के मुख्या से मिलना चाहिए। वो ही हम दोनों का सही फैसला कर सकते हैं, जिससे की कल को कोई परेशानी ना हो। भानू बोला, भाईया, आप बिलकुल ठीक बात कर रहे हैं। तो ठीक है, मैं कल दोपहर को मुख्या जी को घर पर बुला लाता हूँ, पूरे परिवार के सामने ही सारा बंटवारा किया जाएगा। भानू और उसकी पत्नी को भी यह बात जच गई। अगली दिन सत्तु सुभा ही घर से निकला और दोपहर तक मुख्या जी को लेकर वापस लोटाया। तब मुख्या ने कहा, भाई तुम दोनों अपनी अपनी पत्नियों को बुला लो, सब के सामने ही बंटवारा हो तो ठीक रहे। ताकि कल को कोई उच नीच ना हो, दोनों भायों ने अपनी अपनी पत्नियों को बुला लिया, मुखिया जी ने बंटवारा शुरू किया, जमीन तुम दोनों में आधी आधी बांट दी जाएगी, पांच बीगा सतु के और पांच बिगा भानु के मकान भी बहुत बड़ा है, इसके भी दो हिस्से कर दिये जाएंगे, और बाकी का सामान तुम लोगों में आधा आधा बांट दिया जाएगा, तभी सत्तु बोला, जी, हमारे पास भैंस है, जो एक ही है, आंगन में अमरूद का पेड है, वो भी एक ही है, और एक कंबल है, इ पिर इन तीनों का फैसला कैसे होगा? मुखिया ने कहा, इसका भी समाधान अभी किये देते हैं, भैंस का सिर छोटे भाई भानू का, और धड़ सत्तु का होगा, अमरूद के पेड की जड़ छोटे भाई की, और उपर का हिस्सा सत्तु का होगा, इसी तरह कंबल दिन के समय भानू के पास रहेगा, और रात के समय सत्तु के पास रहेगा, ये सुनकर छोटा भाई हैरान रह गया की, ये किस तरह का बंटवारा है, जिसमें इन तीनों चीजों का फाइदा सिर्फ बड़े भाई को ही मिलेगा, परंतु वो फिर भी चुप रहा, और उसने बंटवारा स्विकार कर लिया, असल में बात ये थी कि बड़े भाई के मन में खोट था, और वो ये तीनों चीजें हडपना चाहता था, उसने जानबूज कर ये बंटवारा मुखिया से करवाया, क्योंकि वो मुखिया को रिश्वत देकर इस तरह का पक्षपात पूर्ण बंटवारा करवाना चाहता था, छोटा भाई भानू बहुत ही भूला भाला था, और इस शड्यंत्र को वो समझ नहीं सका, खुद भानू की पत्नी भी हैरान थी कि आखिर ये कैसा बंटवारा है, बंटवारा होने के तुरंत बाद, दोनों भायों ने घर का अपना-पना हिस्सा संभा अगली सुभर भानू ने जल्दी उठकर भैंस को चारा खिलाया, अमरूद के पेड को पानी दिया, जब भैंस का दूध निकालने का समय हुआ, तो तुरंत सतु वहां पर पहुंच गया, और बोला, तुम दूर हटो, भैंस के धड़ पर सिर्फ मेरा अधिकार है, इसलिए ये दूध सिर्फ मुझे मिलेगा, जब भानू अमरूद के पेड के पास फल तोडने लगा, तो सतु की पतनी चिलाते हुए आई, देवर जी पेड का उपर का हिस्सा सिर्फ हमारा है, इसलिए ये फल आप नहीं तोड सकते, शाम का समय हुआ तो बड़ा भाई कंबल लेकर चला गया, कि कंबल रात के समय उसी के पास रहेगा, यही तो बंटवारे की शर्ते थी, रात को भानू की पतनी ने कहा, सुनो जी, आपके बड़े भाई ने आपके साथ छल किया है, आप बड़े ही भोले भाले हैं, परन्तु आपका भाई एक नंबर का शातिर है, तुम ठ ठीक कह रही हो, मैं ही मूर्ख था, जो भाया का ये शद्यंत्र नहीं समझ सका, आप चिंता ना करें, एक ही दिन में ये सारा मामला ठीक हो जाएगा, बस कल आप वही करना, जो मैं आपसे कहूंगी, आपका भाई कितना भी शातिर हो, वो जमीन का बंटवारा तो कर सकता है, परंतु मेरी बुद्धी का बंटवारा नहीं कर सकता, अगली सुभः भानू रोज की तरह उठकर भैंस को चारा खिलाता है, फिर अमरूद के पेड को सीचता है, कुछ देर बाद बड़ा भाई सत्तु आया, और उसके चहरे पर एक कुटल मुसकान थी, वो भैंस का नहीं निकालने दिया, तभी सत्तु ने जहलाते हुए कहा, मूर्ख क्या कर रहा है? भानू ने सहजता से कहा, मैं तुम्हारे नहीं, बल्कि अपने हिस्से को पीट रहा हूं, बेचारा सत्तु दूद्ध नहीं निकाल पाया. शाम हुई तो, भानू ने कंबल पानी में भिगो दिया, और रात को जब सत्तु कंबल लेने के लिए आया, तो कंबल पानी से निकाल कर उसे थमा दिया, और कहा, लो बहुत भारी हो गया है, इसे ठीक से पकड़ लो, पर तुमने इस कंबल को पानी में क्यूं डाला? ये द सत्तु मन ही मन में भानू को बुरा भला कहता हुआ, वापस लोट गया, सत्तु की पत्नी ने कहा, यह आपके भाई को क्या हो गया है, इस मूर्ख को इतनी बुद्धी कैसे आ गई, क्या मालूम कौन उसे ये पट्टी पढ़ा रहा है, कल सुभा देखते हैं, क्या माजरा है अगली सुभा आंगन से ठक ठक, की आवाज आने लगी, तो सत्तु और उसकी पत्नी की नींद खुल गई, वो दोनों बाहर निकले, तो देखा भानू कुलहाडी लेकर अमरूद के पेड की जड़ काट रहा था, सत्तु दोड़ा दोड़ा गया, और बोला, बसकर भाई, अ तब तु अमरूद क्यों काट रहा है, अमरूद की जड़ तो मेरी है न, तो मैं इसे पानी से सीचूं, या कुलहाडी से काटूं, मेरी मरजी, तब सत्तु ने कहा, आखिर तु ये क्यों कर रहा है, भानू ने कहा, मैं तो बस एक सही बंटवारा चाहता हूं, जो बिना किस पक्षपात के हो, वैसा नहीं जैसा तुमने बेइमान मुखिया को रिश्वत दे कर करवाया था, ठीक है, हम एक निश्पक्ष बंटवारा करवा लेते हैं, फिर गाव के बड़े बुजुर्गों को बुलाया गया, फिर ये फैसला हुआ की, कंबल और भैंस 24 घंटे तक ए एक भाई का अधिकार होगा, और अगले एक वर्ष तक दूसरे भाई का अधिकार होगा, इस तरह से पंचायत ने दूद का दूद और पानी का पानी कर दिया, रतौली गाम में जानकी राम नाम का एक आदमी रहता था, रात के समय गली में कुत्तों के भोखने की आवाद स सुनकर जानकी राम जाग गया, तब तक आधी रात बीच चुकी थी, कुत्तों के भोखने का कारण जानने के लिए, जानकी राम कीवाड खोल कर बाहर आया, उस अंधेरे में एक गधे को देखकर कुत्ते भोख रहे थे, जानकी राम ने कुत्तों को भगाया, जब वो अंदर जाने लगा, तब उसकी नजर बाहर लेते हुए एक अजनबी पर पड़ी, जानकी राम ने पूछा, कौन है, पर उसे कोई जवाब ना मिला। मुश्किल से खड़ा हुआ, और हाथ जोड़कर जानकी राम को प्रणाम करने लगा, जानकी राम उसे सहारा देकर अंदर ले आया, और अंदर लाकर उसे लेटा दिया, वो अजनबी तुरंथी सो गया। की पतनी रतना थी, पिछली रात को वो अपने रिष्टेदारों की शादी में गई थी, और सवेरा होते ही घर वापस लोट आई। रतना ने अंदर आते ही कहा, तुम अभी तक सो रहे थे, सूरज को उगे हुए तो, बहुत ही देर हो गई, जब वो अंदर आई तो, उसने वहाँ पर लेटे हुए आदमी को देखा, और अपने पती से पूछा, कोई महमान आया हुआ मालूम होता है। कौन है ये? जानकी राम ने कहा, मैं नहीं जानता, और इन शब्दों के साथ जानकी राम ने उसे पूरा समाचार सुना दिया। रतना ने कहा, उफ, बीचारे को गरम गरम दूध पिला देती हूँ, तो यह चंगा हो जाएगा। तुम उसे जगा कर हाथ मूह धोने के लिए कह दो। ये कह कर रतना रसोई घर में चली गई। जानकी राम ने अजनबी को जगाने के लिए उसके बदन पर हाथ रखा। मगर वो चौक पड़ा, रात को अंगारे जैसा तपने वाला, अब बर्फ जैसा ठंडा पड़ा था। जानकी राम ने घबरा कर कहा, ओह ये तो मर गया, ये सुनकर रतना रसोई घर से दोड़ी दोड़ी आई, और दुखी होकर बोली, बेचारे मर गए, अब क्या करें, ना मालूम ये किस गाव के हैं। इसके बाद जानकी राम ने उस अजनबी की कमर टटोल कर देखा, एक रुप्य की थैली उसके हाथ में लग गई, उसने थैली को खोल कर देखा, तो उसमें रुप्यों के साथ साथ एक चिठी भी थी, और उसमें लिखा था, बेटा नारायन, हमारे गाव में एक आदमी ने बताया कि तुम्हें बुखार है, अब तुम्हारी तबियत कैसी है, यहां पर तुम्हारे छोटे भाई की हालत अच्छी नहीं है, वो ये सोचते हुए परिशान है, कि बेटी की शादी के लिए 3000 रुपे कैसे जमा करे, जो रिष्टा पक्का किया है, वो बहुत ही अच्छ है, इस हालत में तुम दोनों को अपने पुराने मन मुटाव और जिद को भूल जाना चाहिए, राधा की शादी के लिए तुम्हें मदद करनी चाहिए, इसलिए ये चिठी पाते ही, यदि तुम्हारी तबियत अच्छी हो, तो रुपे लेकर जल्दी चले आओ, इधर हमन में भी मकान बदल लिया है, मकान का पता नीचे लिख रही हूँ, तुम इस खत को अपने साथ लेकर आओगे, तो घर का पता आसान से लगा सकते हो, चिठी पढ़ने पर जानकी राम को सारी बात मालूम हुई, कि मरने वाला आदमी नारायन था, और उसकी माने उसे ये लिखी थी, जानकी राम ने अपनी पतनी से कहा, बेचारा अपनी भतीजी की शादी के वास्ते रुपे लेकर चल पड़ा था, और रास्ते में ही मर गया अच्छा हुआ, कि इसने ये चिठी अपने साथ रख ली, हमें कम से कम इसके छोटे भाई के मकान का पता तो लगी ज जानकी राम ने किराय की गाड़ी मंगवाई और नारायन के छोटे भाई के गाव चल पड़ा, मकान का पता लगाने में उसे कोई दिक्कत ना हुई, मगर घर में कदम रखते ही भीतर से आने वाली आवाजे सुनकर वो दर्वाजे पर ही रुख गया, घर के अंदर से वो रिष्टा कहीं दूसरी जगा कर लेंगे, सामने बैठी औरत ने कहा, बेटा, ये तुम क्या कहते हो, ये रिष्टा तो बहुत ही अच्छा है, रुपेओं के ना मिलने के कारण इस रिष्टे को तोड़ना ठीक नहीं है, मैंने तुम्हारे भाई को रुपेओं के लिए चिठी लिख दी है, वो जरूर ही वक्त पर पहुंच जाएगा, ये कहते हुए मा ने उसे समझाया, छोटा भाई फिर से बोला, मा, तुमने मुझसे पूछे बिना ही बड़े भाई को चिठी क्यूं लिखी? भाई के रुपेओं को मैं हाथ भी नहीं लगाऊंगा, उस धन से मैं अपनी बेटी की शादी नहीं करूंगा, तब मा ने भर्राय हुए स्वर में कहा, अरे बेटा, छोटी सी बात को लेकर तुम दोनों भाईयों के बीच, जो मनमुटाव हो गया है, उसकी वजह से तुम दोनों एक दूसरे का चहरा तक नहीं देखते हो, मैंने सोचा थ कि कम से कम राधा की शादी के बहाने ही तुम दोनों फिर से एक हो जाओगे, इतने में जांकी राम ने दर्वाजे पर दस्तक देकर पूछा, क्या नारायन के छोटे भाई का मकान यहीं है, भीतर से 40 साल का एक आदमी दर्वाजा खोलकर आश्चर्य में आ गया, और बोला, आप कौन हैं? अंदर आज आईए, जांकी राम अंदर जाकर बैठ गया, और रुपेयों से भरी हुई थैली वहाँ पर रखते हुए, छोटे भाई को वो चिठी थमा दी, छोटे भाई ने चिठी पढ़ी, और कहा, ये चिठी तो मेरी मा ने लिखी है, और भाईया के नाम पर लिखी होगी, वो खुद आने में संकोच करते होंगे, इसलिए रुपे भेज दिए, कृपिया आप इस रुपेयों की थैली को मेरे सामने से हटा लीजिए, जांकी दास ने कहा, आपके बड़े भाई खुद आना चाहते थे, लेकिन आ नहीं पाए, आप दोनों की मुल अब इस जिन्दगी में नहीं हो सकती, इन शब्दों के साथ जांकी राम ने उसे सारा किस्सा सुना दिया, अब छोटे भाई का चेहरा एकदम सफेद पड़ गया, मा तडप कर रो उठी, और छोटा भाई रोते रोते बोला, भाया मुझे माफ कर दो, उसे रोते हुए दे आपके बड़े भाई का अगर आपके प्रती बहुत ज्यादा प्यार ना होता, तो तबियत खराब होने के बावजूद भी, वो रुपे लेकर क्यों चल पड़ते, आप अपने भाई के प्रेम से वंचित रह गए, अब उसे चाह कर भी नहीं पा सकते। इतने में पचास साल का एक आदमी वहां पर आया, और उसने पूछा, ये सब क्या हो रहा है? आखिर हुआ क्या? उस आदमी को देखते ही मा, और छोटा भाई दोनों ने रोना बंद कर दिया, और हैरान होकर उसे देखने लगे. छोटा भाई उसके समीप गया, और बोला, क ये कहते हुए उसने अपने बड़े भाई के पैरों को छू लिया. जानकी राम समझ गया कि ये व्यक्ती नारायन ही है. जिसे अब तक सब लोग मरा हुआ समझ रहे थे, सारा समाचार जानकर नारायन ने हसते हुए कहा, मैं रुपियों की थैली लेकर परसों ही घर से निकल पड़ा था, और राधा के वास्ते रेशमी साड़ी खरीदने के लिए मैं शहर के एक दुकान में गया, वहाँ पर एक बुड़ा भीख मांगते मांगते मेरे पीछे पड़ गया, उस पर मुझे दया आ गई, और मैंने रुपियों की थैली में से एक रुपिया निकाल कर उ मैंने साड़ियां खरीद ली, और रुपियों की थैली निकालने को हुआ, तभी देखता हूं की थैली गायब थी, इसके बाद मैं सीधे घर पर पहुंचा, और फिर से रुपे लेकर तुम्हारे घर के लिए चल पड़ा, जानकी राम के घर में जो आदमी मर गया, वो शाय और ने मर कर हम लोगों का भला किया, उसकी वजह से तुम दोनों भाई एक बार फिर से एक हो गए, तब जानकी राम ने कहा कि मा जी, उस चोर की वजह से नहीं, बलकि आपकी लिखी हुई चिठी का ही यह कमाल है, इधर नारायन और उसके भाई ने जानकी राम का धन्यवा किया कि, उसने चोरी किये हुए रुपेयों की थैली को उन तक वापस पहुँचा दिया, और साथ ही जानकी राम को शादी का निमंतरन भी दिया, इसके बाद जानकी राम वापस अपने घर पहुँचा, और उसने उस चोर का दाह संसकार करवाया, अब जानकी राम के मन में ये संतुष्टी थी कि उसने आज कई सारे पुण्य के काम किये जैसे चोरी की हुई रुपेयों की थैली को वापस सही जगा पर पहुँचाया और उस चोर का दाह संसकार भी किया और उसे नारायन के रूप में एक अच्छा मित्र भी मिल गया दोस्तों अगर आपको हमारी यह कहानी पसंद आई हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करें कहानी को अंठ तक सुनने के लिए आपका धन्यवाद